Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2022 में। ज्योग्राफी के current affairs के रिवीजन का ये हमारा पांचवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम जनवरी महीने के ज्योग्राफी के current affairs को रिवाइज करेंगे। इस सेशन का फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल के बारे में है। साउथ अमेरिका की कंट्री है एक चिली, वहां पे एक नया कॉन्स्टिट्यूशन कन्वेंशन तैयार किया गया है। इसे काम दिया गया है कि वो चिली के लिए एक नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाए। ये कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जा रहा है ताकि वहां पर जो अभी तक की तानाशाही रही है और उससे रिलेटेड जो प्रावधान रहे हैं उन्हें स्क्रैप करके एक नया संविधान बना लिया जाए, जो लोगों की वैल्यूज हैं या उनकी जो प्रॉब्लम्स हैं उन्हें एड्रेस करता हो। इसमें यह भी बात आ रही है कि ये क्लाइमेट और इकोलॉजिकल इमरजेंसी को भी टैकल करेगा जो भी कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाएगा। इसी संबंध में ये न्यूज में रहा है। बात करेंगे चिली के बारे में। चिली, जिसे ऑफिशियली रिपब्लिक ऑफ चिली के नाम से पुकारा जाता है, इसकी कैपिटल सेंटियागो है। ये साउथ अमेरिका की एक कंट्री है। साउथ अमेरिका जो कॉन्टिनेंट है, जैसे यहाँ मैप में देखिए, ये सेंट्रल अमेरिका है, इसके ऊपर नॉर्थ अमेरिका है, ये साउथ अमेरिका है। साउथ अमेरिका में ये है चिली और यहाँ पे है इसकी कैपिटल सेंटियागो। लगभग इसके सेंटर में आपको मिलेगी ये जो कैपिटल है सेंटियागो। ये देखिए एक जमीन है जो एंडीज माउंटेन के बीच में और पैसिफिक ओशन के बीच में मिलती है। बॉर्डरिंग कंट्रीज में आपको नॉर्थ में मिलेगा पेरू, ये पेरू है, ठीक है, और नॉर्थ ईस्ट में बोलीविया, यहाँ पे ईस्ट में मिलेगा अर्जेंटीना, और साउथ में ये है ड्रैग पैसेज, ठीक है, ये समंदर का हिस्सा है। फर्दर अटाकामा डेजर्ट भी, जो दुनिया का सबसे ड्राइएस्ट डेजर्ट है, वो यहीं पे पाया जाता है। यहाँ पे सोडियम नाइट्रेट फर्टिलाइजर के बहुत ही बढ़िया सोर्सेस मिल जाते हैं। ये बेसिकली देखिए, इसके एरिड होने का कारण ये है क्योंकि यहाँ पर हम्बोल्ट ओशन करंट आती है, जो कि एक कोल्ड करंट है। ये काफ़ी ठंडी होती है, जिसकी वजह से वहाँ पे एक टेम्परेचर इन्वर्जन की कंडीशन बन जाती है। जैसे वैसे हम नॉर्मली ऊपर जाते हैं तो टेम्परेचर गिरता है, लेकिन चूंकि ये जो कोल्ड करंट है ये नीचे के हिस्से को ठंडा करके रखता है और ऊपर का हिस्सा कंपैरेटिवली गर्म हो जाता है, तो एक टेम्परेचर इन्वर्जन की कंडीशन बनती है। मतलब नीचे ठंडी होती है और जब हम ऊपर जाते हैं तो हिस्सा गर्म मिलता है। इसकी वजह से ये कोल्ड डेजर्ट की कंडीशन यहाँ पे बनती है। चुकीकमाटा दुनिया की सबसे बड़ा कॉपर टाउन है जो चिली में है। तो ये प्रश्न अगर कभी आ जाए तो ध्यान रखिएगा, चुकीकमाटा दुनिया का सबसे बड़ा कॉपर टाउन। यहाँ की जो नेशनल लैंग्वेज है वो स्पेनिश है।
आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए है कि हमारे पास इस Prelims 2022 के लिए कुछ कोर्सेज हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहले इसमें एक Prelims क्रैश कोर्स की बात हो रही है जिसका नाम तेजस है। इसमें आपको 250 प्लस आवर्स के वीडियो लेक्चर्स, इसमें आपके current affairs और स्टैटिक दोनों इंक्लूडेड हैं, काफ़ी सारे टेस्ट फुल लेंथ और सेक्शनल, और वीकेंड डाउट सेशंस वगैरह सब कुछ हैं इसमें। इसमें आपको फ्री सी सैट के क्लासेस और उनके टेस्ट सीरीज भी मिलती है। बट स्टिल अगर आप केवल टेस्ट सीरीज में ज्वाइन करना चाहते हो, आपको वीडियो लेक्चर्स नहीं चाहिए, आपका रिवीजन ऑलरेडी चल रहा है अच्छा, तो आप उसके लिए लास्ट माई लीप ज्वाइन कर सकते हो। इसमें आपके 19 सेक्शनल टेस्ट हैं, 5 current affairs के टेस्ट हैं, 15 फुल लेंथ टेस्ट हैं, 4 सी सैट के टेस्ट हैं। इसको ज्वाइन करने के लिए आप D P P dot only I S dot in पर ज्वाइन कर सकते हो। एट द सेम टाइम एक सी सैट के लिए प्रोग्राम है जो कि ऐसे स्टूडेंट्स को केटर करता है जिनका सी सैट वीक है। तो सी सैट एक्सपर्ट प्रोग्राम आपके सभी सी सैट के टॉपिक्स को कवर करता है वीडियो लेक्चर्स के फॉर्म में, और छोटे-छोटे हैंडआउट्स भी हर लेक्चर के बाद आपको मिलते हैं प्रैक्टिस के लिए, और लास्ट में कुछ फुल लेंथ टेस्ट हैं इसमें। इसके अलावा अगर आप 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप हमारे प्रारंभ बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको एक फुल फाउंडेशन बैच के तरीके से सारी रिक्वायरमेंट्स यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से फुलफिल की जाती है। इसमें वीडियो लेक्चर्स भी हैं, स्टडी मटेरियल्स भी हैं, टेस्ट सीरीज भी हैं, मेंटोरशिप भी है, इंटरव्यू गाइडेंस भी है, सब कुछ इसमें आपको मिलेगा। अगर आप इस बैच को ज्वाइन करना चाहते हो तो आप video dot onlyias dot in पे विजिट करो। याद रखना कि तेजस प्रोग्राम के लिए भी आपको video dot onlyias dot in पर ही विजिट करना है। अगर आपको कोई भी डाउट आता है इन सभी बैचेस से रिलेटेड तो आप हमें सिंपली इस नंबर पर कॉल कर सकते हो या फिर info at the rate onlyias dot com पर हमें मेल ड्रॉप भी कर सकते हो। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल चिल्का लेक के बारे में है। वाटर बर्ड सर्वे हुआ 2022 का चिल्का लेक में। 11 लाख वाटर बर्ड्स और वेटलैंड डिपेंडेंट स्पीसीज ने इस लेक को विजिट किया, इसीलिए ये लेक न्यूज में आई। ब्रैकिश वाटर लगून है, पानी सलाइन होता है लेकिन कंपैरेटिवली कम, इसीलिए ब्रैकिश वाटर कहा जा रहा है। ये पुरी, खुर्दा और जो गंजम डिस्ट्रिक्ट है उड़ीसा के, वहां पर आपको मिलेगा। जो दया रिवर है उसके माउथ पर ही ये लेक बनी है, बे ऑफ बंगाल के बिल्कुल मुहाने पे। ये एशिया की सबसे बड़ी और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी लगून लेक है। जो सबसे बड़ी है वो तो कैलेडोनियन, कैलेडोनियन बैरियर रीफ है, ठीक है। फर्दर 1981 में चिल्का लेक भारत की पहला या भारत का पहला वेटलैंड बना, जिसे wetland of international importance declare किया गया अंडर रामसर साइट या रामसर कन्वेंशन। इसका मतलब कि यहाँ पर इकोलॉजिकल कंडीशंस बदल रही थी और ये लेक थ्रेट में थी, बाद में इसे निकाल दिया गया। यहाँ पर एक टेम्पल है, कालीजई टेम्पल, जो कि चिल्का लेक के एक आइलैंड पर है। ऐसा माना जाता है कि गॉडेस काली जी वहां पर निवास करती हैं। एक बर्ड सेंचुरी भी है, नालाबना आइलैंड यानी कि फॉरेस्ट ऑफ रीड। यहाँ 16 स्क्वायर किलोमीटर का एरिया चिल्का लेक का इसमें कवर हो जाता है। इसे 1987 में बर्ड सेंचुरी का दर्जा दिया गया था। फौना में हमें यहाँ बेसिकली एरावडी डॉल्फिन मिलती हैं। चिल्का लेक कई सारे माइग्रेटरी बर्ड्स को होस्ट करती है जो दुनिया के अलग-अलग हिस्सों से आते हैं, like Caspian Sea, Lake Baikal, Aral Sea, Russia का जो एक रिमोट पार्ट है, या किर्गिज स्टेपी जो मंगोलिया में है, central South East Asia, Ladakh, Himalaya, इन सभी रीजन से बर्ड्स यहाँ पे आती हैं। कुछ इंपॉर्टेंट बर्ड्स हैं Amur falcon, bar headed geese, neck black necked cranes, marine turtle, dugong, humpback whales, ये सभी यहाँ पर आते हैं, ठीक है। यहाँ हमारा next article Horn of Africa के बारे में है। चाइना के फॉरेन मिनिस्टर वांग यी ने अनाउंस किया है कि बीजिंग अब जल्दी ही हॉर्न ऑफ अफ्रीका के लिए अपना एक स्पेशल एनवॉय भेजेंगे। ये अफ्रीका के ईस्टर्न पार्ट यानी कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका के रीजन में अपनी पैठ को, अपने प्रभाव को और बेहतर तरीके से बढ़ाने के उद्देश्य से ऐसा कर रहे हैं। हॉर्न ऑफ अफ्रीका क्या है ये? ये ईस्टर्न मोस्ट एक्सटेंशन है अफ्रीकन लैंड का। अगर आप इसे मैप में देख लेंगे तो आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए, ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका का रीजन है। इसमें चार देश आते हैं टोटल। एक तो इथियोपिया हो गया, दूसरा इरिट्रिया, तीसरा जिबूती। जिबूती यहाँ पे छोटा सा देश है जहाँ पे मैं ये रेड कलर से मार्क कर रहा हूँ, ये इसका रीजन है जिबूती का, ठीक है। और ये है सोमालिया। तो ये चार देश मिलकर बनाते हैं हॉर्न ऑफ अफ्रीका। तो चार देशों के नाम मैंने आपको बता दिए। ये एक्चुअली में हंड्रेड ऑफ किलोमीटर अरेबियन सी या इंडियन ओशन में आपको घुसा हुआ दिखेगा, गल्फ ऑफ एडन के सदर्न पार्ट में आपको मिलेगा, ठीक है। मेडवल पीरियड में या फिर एंशिएंट पीरियड में इसे बिलाद अल बर्बर कहा जाता था, यानी कि लैंड ऑफ बर्बर्स। इनकी लैंग्वेज बर्बर हुआ करती थी जो इस रीजन में रह, रहने वाले लोग थे। तो एक एथनिसिटी है बर्बर। ओके, हमारा नेक्स्ट आर्टिकल महाकाली रिवर के बारे में है। यूनियन कैबिनेट ने अभी एक एमओयू अप्रूव किया है इंडिया और नेपाल के बीच में। इसके तहत जो धारचूला का रीजन है, नेपाल का भी और इंडिया का भी, उसके बीच महाकाली नदी पर एक ब्रिज बनाया जाएगा, ठीक है। महाकाली रिवर एक ट्रांस बाउंड्री इंटरनेशनल रिवर है जो कि इंडिया और नेपाल के बीच में है। इसे काली नाम से भी पुकारा जाता है। ये ट्रांस हिमालयन रीजन जो है, एक काला पानी वहां से ओरिजिनेट होती है और उसके बाद ये जो उत्तर प्रदेश का तराई रीजन है वहां पर एंटर कर जाती है। देखिए उत्तराखंड में इसका एक आपको बड़ा कैचमेंट एरिया मिलेगा और एक बड़ा हिस्सा नेपाल में भी मिल जाएगा। ये निकलने के बाद ज्वाइन कर लेती है घाघरा नदी को और फिर घाघरा नदी जाके मिल जाती है गंगा में। तो महाकाली घाघरा में मिलती है और घाघरा गंगा में, ये याद रखिएगा। रिवर महाकाली के पास हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जनरेशन की कैपेसिटी है क्योंकि ये टफ टेरेन से होकर गुजरती है। कई सारे प्रोजेक्ट्स यहाँ रन किए जा सकते हैं under Indian river interlink project के माध्यम से। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो नुसांतरा के बारे में है। इंडोनेशिया के पार्लियामेंट ने अभी हाल ही में एक लॉ अप्रूव कर दिया है जिसके तहत वो अपनी कैपिटल को अब रीलोकेट करने वाले हैं। धीमे धीमे जो जकार्ता का रीजन है वो डूब रहा है, जो उनकी कैपिटल है। तो रीलोकेशन जो उनकी कैपिटल का है नुसांतरा में, वो अभी लगभग अप्रूव हो चुका है। ये जो नई लोकेशन है ये जकार्ता से 2000 किलोमीटर की दूरी पर है। जंगल का थोड़ा बहुत एरिया है, जो बोर्नियो आइलैंड है वहीं पर है और जो नाम दिया गया है that is Nusantara. 30 million लोग जकार्ता में लगभग रहते हैं, काफी क्राउडेड सिटी है वहां की। इसके अलावा हम ये देखते हैं कि वहां पे सीरियस इंफ्रा प्रॉब्लम्स भी आ रही थी, फ्लड की प्रॉब्लम दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही थी क्लाइमेट चेंज की वजह से। And that was the reason कि वहां की गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि अब वो एक नई लोकेशन चूज करेंगे। जो नई कैपिटल है उसमें 56.180 हेक्टेयर का जो एरिया है वो ईस्ट कालीमंतरन प्रोविंस का भी है। यहां पर देखिए ये मैप है, ये इंडोनेशिया का मैप है। ये जो आप प्रोविंस देख रहे हैं ये ईस्ट कालीमंतरन प्रोविंस है और यहीं पर इनके नए कैपिटल की साइट भी है, अगर मैं मार्क करूं तो, ठीक है। यहां पर जो उनकी नई कैपिटल है वो भी लोकेटेड है। इंडोनेशिया पहली ऐसी कंट्री नहीं है जो अपनी ओवर पॉपुलेटेड कैपिटल को रिलोकेट कर रहे हैं। इसके पहले मलेशिया ने भी अपनी जो गवर्नमेंट है उसे शिफ्ट कर दिया 2003 में कुआलालंपुर से पुत्रजया। फर्दर म्यांमार ने भी अपनी कैपिटल को 2006 में रंगून से नैप्यादौ में शिफ्ट कर दिया था। ठीक है,
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल हुंगा तोंगा के बारे में है। हुंगा तोंगा बड़ा अजीब सा और मजेदार सा नाम लग रहा है, लेकिन वहां पर जो हुआ है वो डेफिनेटली मजेदार नहीं है, क्योंकि वहां पर एक ज्वालामुखी फूट गया है और ज्वालामुखी का फूटना निश्चित तौर पे मजेदार नहीं होगा। तब तो बिल्कुल नहीं जब आप उसके आसपास हो। आग की लपटें भला किसे पसंद होंगी। पैसिफिक ओशन में जो तोंगा एक कंट्री है, वहां पर एक लार्ज वॉल्केनिक इरप्शन देखने को मिला है, जिसके बाद वहां पे सुनामी की लहरें भी देखी गई, जिसने वहां की कैपिटल नुकुअलोफा तक को फ्लड किया, जो कि इस वॉल्केनो इरप्शन की जो लोकेशन है वहां से महज 65 किलोमीटर के डिस्टेंस पर थी। लोकेशन पहले मैप में देखिए, फिर समझ में आएगा। देखिए ये वर्ल्ड मैप है, यहां पर आपको दिख रहा है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ ईस्ट में आपको लोकेशन मिलेगी तोंगा की। इसे यहां पर देखिए हमने इसे जूम कर रखा है, तो ये लोकेशन है तोंगा की, जहां पर मैं ये सर्कल बना रहा हूं। ये देखिए फिजी है, फिजी का आपने नाम सुना होगा। ये है वनुआतु, आपने इसका भी नाम सुना होगा, ठीक है। ये है सोलोमन आइलैंड, यहां पर है न्यू कैलेडोनिया और ये है ऑस्ट्रेलिया। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि ये ऑस्ट्रेलिया है और ऑस्ट्रेलिया से इसकी लोकेशन कुछ यहां पे है तोंगा की ना। अब ये तो लोकेशन आपने मैप में देखी। ये जो इरप्शन हुआ है ये बेसिकली जो तोंगा या किंगडम ऑफ तोंगा जो कंट्री है उसके हुंगा तोंगा हुंगा हैपई जो वॉल्केनो है वहां पर हुआ है। ये जो तोंगा नाम की कंट्री है जिसे किंगडम ऑफ तोंगा भी आप बोल सकते हो, ये एक्चुअली में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है। वहां पर राजा होते हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिस पे काम करते हैं। पॉपुलेशन 1,04,000 के आसपास है। वैसे तो इसमें आपको 169 आइलैंड्स मिलेंगे, लेकिन 30 के आसपास ही आइलैंड्स होंगे जहां पर लोग रहते हैं बेसिकली, बाकी बैरन आइलैंड्स हैं। जो हुंगा तोंगा हुंगा हैपई वॉल्केनिक आइलैंड है तोंगा का, ये वहां की कैपिटल की काफी नजदीक में है। और जो वहां का एक मेन आइलैंड है that is तोंगा तपू, जहां पर यहाँ की 70% आबादी रहती हुई है, उससे महज 65 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। फर्दर जो वॉल्केनो है वो high volcanic Tonga Kermadec island volcanic arc का हिस्सा है, जो कि न्यूजीलैंड से लेकर फिजी तक फैला हुआ है। एक्चुअली में कन्वर्जेंट बाउंड्री है जहां पे पैसिफिक प्लेट सबडक्ट होती है इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट के पास, and that is the reason कि यहां पर बहुत ज्यादा वॉल्केनोज देखने को मिलते हैं।
हमारा next article Sela tunnel project के बारे में है। देखिए यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश में आपको दिख रहा है तवांग, ठीक है, तवांग, और यहाँ पे है दिरांग। इसके बीच में यहाँ पर सेला पास में मिलता है मैप में, if you can see there. Final blast किया गया। टनल बनाने के लिए वहां पे जमीन को खोदना होता है या एक्सकेवेशन वर्क करना होता है, उसके लिए चट्टानों में ब्लास्ट किया जाता है। तो फाइनल ब्लास्ट अभी किया गया है, मतलब इसके बाद ब्लास्ट का काम कंप्लीट हो गया है। अब टनल का काम काफी तेजी से होने लगेगा। ये टनल अरुणाचल प्रदेश के वेस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। ये बालीपारा
चारीदुआर तवांग जो रोड है उसी का हिस्सा है, मतलब उसी से निकाल के इसे लिंक किया जा रहा है। चूंकि चाइना के बॉर्डर पे है, इस लिहाज से काफी ज्यादा स्ट्रेटेजिक हो जाता है। जो प्रोजेक्ट है इसमें दो टनल्स बनाई जाएंगी। पहली टनल 980 मीटर लंबी है, सिंगल ट्यूब टनल है। दूसरी टनल 1555 यानी कि लगभग डेढ़ किलोमीटर लंबी twin tube tunnel, twin tube tunnel है, जिसमें दो ट्यूब्स हैं, मतलब दो रास्ते होंगे। इनमें से एक तो डबल लेन रोड है, बाई लेन रोड है, इसका इस्तेमाल नॉर्मली किया जाएगा, और दूसरा होगा एस्केप ट्यूब, जिसका इस्तेमाल हम इमरजेंसी के समय में करेंगे। जो प्रोजेक्ट है इसमें एक रोड है जो 7 किलोमीटर की है, वो टनल 1 को लिंक करेगी बीसीटी से। बीसीटी का मतलब मैंने अभी आपको बताया था, बालीपारा चारिद्वार तवांग रोड से 7 किलोमीटर की एक रोड आएगी जो टनल 1 से लिंक हो जाएगी। फर्दर 1.3 किलोमीटर की एक रोड और बनेगी जो टनल 1 को टनल 2 से लिंक कर देगी। सिग्निफिकेंस ये है कि एक बार ये कंप्लीट हो जाए तो और वेदर कनेक्ट, ऑल वेदर कनेक्टिविटी तवांग में हमें मिल जाएगी। ये 13,000 फीट की ऊंचाई पे बनाई गई टनल है, मतलब ये इतनी ऊंचाई पर बनाई गई सबसे लंबी टनल हो जाएगी इंडिया के द्वारा। जो प्रोजेक्ट है इससे वेपन्स और सोल्जर्स का डिप्लॉयमेंट काफी तेजी से हो सकेगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल सरस्वती रिवर के बारे में है। हरियाणा और हिमाचल प्रदेश की सरकारें मिलकर एक एमओयू तैयार कर चुकी हैं, जिसके माध्यम से सरस्वती नदी को एक बार फिर से रिवाइव किया जाएगा। आदि बद्री डैम तैयार किया जाएगा, जहां पर पानी इकट्ठा होगा और सरस्वती नदी के एक फ्लो को तैयार करेगा। उम्मीद यह है कि पूरे साल इस नदी में जो लोकेशन सरस्वती नदी की है उसमें पानी को फ्लो करवाया जाएगा। इससे ये पुरानी नदी एक बार रिवाइव हो जाएगी। क्योंकि इसका रिलीजियस सिग्निफिकेंस बहुत ज्यादा है तो डेफिनेटली इससे टूरिज्म भी अट्रैक्ट होगा। जो सरस्वती रिवर है जो खो चुकी है, खत्म हो चुकी है नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया में, काफी पवित्र मानी गई 8000 से 5000 बीपी। बीपी का मतलब यहाँ पे बिफोर द प्रेजेंट, यानी कि आज से इतने साल पहले ये नदी बहा करती थी, ऐसी मान्यता है। सरस्वती रिवर का, रिवर का जो जिक्र है वो हमें मिलता है कि यमुना के ईस्ट में है और सतलुज के वेस्ट में है। इसे ऋग्वेद में नदी स्तुति के नाम से पुकारा गया है। ये ट्रांस बाउंड्री रिवर है, मतलब इंडिया और पाकिस्तान दोनों में फ्लो करती थी। वैदिक सरस्वती रिवर जो है वो हिमालय से ओरिजिनेट होती थी, इंडस रिवर उसके वेस्ट में थी और गंगा नदी इसके ईस्ट में, जहां पर ये फ्लो करती थी, पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न राजस्थान और गुजरात से होते हुए, और finally Gulf of Kutch Arabian Sea में गिर जाती थी। सरस्वती नाम जो है इसका इस्तेमाल एंशिएंट लिटरेचर जैसे कि वेद, मनुस्मृति, महाभारत और पुराणास सब में किया गया है। हड़प्पन सिविलाइजेशन इस नदी के किनारे उसका एक हिस्सा लोकेटेड था, ये भी जानकारी मिलती है। ये नदी ऐसा माना जाता है कि आज से 5000 साल पहले विलुप्त हो गई। हालांकि मान्यता ये भी है कारण क्लाइमेटिक या टेक्टोनिक चेंजेस रहे होंगे। सरस्वती नदी के बारे में ये है बात कि ये थार डेजर्ट के नीचे अभी भी फ्लो करती है और इसकी जो हिमालयन कनेक्टिविटी है, जो इसका ओरिजिन मिथिकल है, वो अभी भी बना हुआ है। इस नदी का रूट कुछ ऐसा था, यहाँ पे आप जो इस मैप में देख सकते हैं, यहीं से ये नदी फ्लो किया करती थी।
अगला आर्टिकल बात करता है एक छोटे देश के बारे में, बुर्किना फासो के बारे में। यह है असल में वेस्टर्न अफ्रीका का एक देश, अफ्रीका के वेस्टर्न कोस्ट के पास एक देश है, लेकिन बुर्किना फासो इसलिए न्यूज में था, इनके जो आर्मी है उन्होंने अनाउंस किया कि भाई इनके प्रेसिडेंट को हटाया जा रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन को सस्पेंड किया जा रहा है और गवर्नमेंट को डिसॉल्व किया जा रहा है। तो सबसे पहली बात कि बुर्किना फासो है कहां पर। बुर्किना फासो की खास बात यह है जो आपसे पूछा जा सकता है वो ये है कि ये एक लैंड लॉक्ड कंट्री है। अफ्रीका में कुछ कंट्रीज लैंड लॉक्ड है, कुछ साउथ अमेरिका में भी है, और अक्सर यूपीएससी ऐसे क्वेश्चन पूछ लेती है कि एक्स वाई जी कंट्री में कौन सी लैंड लॉक कंट्री है। अब बुर्किना फासो न्यूज़ में है तो हमें उसके बारे में पता होना चाहिए कि ये एक लैंड लॉक कंट्री है। पहले ये फ्रेंच कॉलोनी रहा करती थी और इसके नाम का मतलब होता है लैंड ऑफ ऑनेस्ट मैन, लेकिन 1960 में इसे आज़ादी मिली, लेकिन उसके बाद से यहाँ पे अस्थिरता की स्थिति बनी हुई है। इस देश की खास बात यह है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा गोल्ड मिलता है। गोल्ड मिलने के बाद भी यहाँ बहुत ज़्यादा गरीबी है और इसके आसपास माली जैसा देश है जो खुद भी एक इस्लामिक, इस्लामिक इंसर्जेंसी से ग्रस्त था और वो अब बुर्किनो, बुर्कानो, बुर्किना फासो में भी फैल चुकी है। माफ कीजिएगा, नाम थोड़ा सा ट्रिकी है। तो ये वेस्ट, वेस्ट अफ्रीका की सबसे गरीब देशों में से एक है और क्योंकि यहाँ पर इस्लामिक मिलिटेंट्स भी फैल गए हैं, कुछ और मिलिटेंट भी यहाँ पर हैं जो बहुत तबाही मचाए हुए रहते हैं, तो यहाँ हमेशा कू होता रहता है, तख्ता पलट होता रहता है और हमेशा मिलिट्री का स्ट्रगल चलता रहता है। तो फिर यहाँ पे कुछ ऐसा स्टार्ट हुआ है, बार बार प्रोटेस्ट देखे गए हैं, कई सिविलियंस की मौत भी हुई है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट है इसकी लोकेशन जो वेस्ट अफ्रीका में है। ये एक लैंडलॉक कंट्री है। अब इसके आसपास देखिए कुछ और लैंडलॉक कंट्री आपको दिख रही होंगी जैसे माली, और इस रीजन में स्पेसिफिकली कई सारी जो कंट्रीज हैं वहां पर इंस्टेबिलिटी है। ऊपर का रीजन जो है ये साहेल का रीजन कहते हैं इसको यहाँ, ठीक है, ये रीजन साहेल का रीजन है। इसके नीचे वेस्टर्न अफ्रीका का पार्ट आ गया आपका। और यहाँ पर गोल्ड मिलने के बावजूद भी, इतनी रिसोर्सेज होने के बावजूद भी कहते हैं कर्स ऑफ रिसोर्स, कि गोल्ड होने के बावजूद समस्या। तो यहाँ कौन सा ओशन है ये आपको पता होना चाहिए, साउथ अटलांटिक ओशन के जस्ट पास ही कंट्रीज हैं। तो यह है बुर्किना फासो की न्यूज़ जो न्यूज़ में थी इंस्टेबिलिटी के चक्कर में। एक न्यूज़ जो आई है सर्बिया के बारे में। सर्बिया असल में ईस्टर्न यूरोपियन कंट्री है एक, जहां पर, जहां की गवर्नमेंट ने हाल ही में जो एक एंग्लो ऑस्ट्रेलियन कंपनी है रियो टिंटो, उसका माइनिंग लाइसेंस कैंसिल कर दिया। अब दो चीज़ें हैं, एक सर्बियन टेनिस स्टार हैं, उनका नाम पता होगा शायद आपको, जोकोविच, जिनको ऑस्ट्रेलिया में खेलने नहीं दिया गया ऑस्ट्रेलियन ओपन क्योंकि उन्होंने कोविड के वैक्सीन नहीं ली हुई थी। काफ़ी न्यूज़ बनी इसकी और कई जगह ऐसा माना जा रहा था कि शायद ये सर्बियन गवर्नमेंट ने उसके रिएक्शन में ऐसा कुछ किया है, पर इनका कहना है कि नहीं, ये जो माइनिंग का केस था यहाँ पहले से बहुत विरोध प्रदर्शन हो रहा था इस कंपनी के खिलाफ, इसीलिए इसको हमने अभी इसका लाइसेंस हमने रिवोक कर दिया। लिथियम माइनिंग होती है कहाँ? सर्बिया में। अब सर्बिया की लोकेशन कहाँ है? सर्बिया की खास बात यह है, अगर आपसे पूछा जाए कि ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज में कौन सी कंट्री इनमें लैंडलॉक्ड है। तो उनमें अगर सर्बिया होता तो क्या आप क्लिक करते, उस पर टिक करते या नहीं, सवाल ये है। तो हाँ, ये बिल्कुल भी एक खुद से एक लैंडलॉक कंट्री है, सेंट्रल सदर्न यूरोप का पार्ट है, ये बाल्कन पेनिनसुला में पड़ती है और इसके आसपास Bosnia, Herzegovina, Bulgaria, Croatia, Hungary etcetera पड़ते हैं। ये रीजन आप इस मैप में देख सकते हैं। सर्बिया की राजधानी बेलग्रेड है और काफ़ी प्रचलित देश है ये। तो ये रीजन है यहाँ का, इसके आसपास कौन सी सी है, मेडिटेरेनियन सी इसके पास पड़ता है, लेकिन ये असल में एक लैंडलॉक कंट्री है। इसकी करेंसी है दिनार, जो कि सर्बियन दिनार है। तो ये हो गई सर्बिया के बाद। आगे ब्रिजमनाइट की, ये असल में देखा गया, रिसर्चर्स ने देखा कि अर्थ का जो इनर कोर है उसकी गर्माहट कम होती जा रही है, वो पहले के मुकाबले जल्दी ठंडा हो जा रहा है। अब जब हम अर्थ के को देखते हैं, ज्योग्राफी में आपने पढ़ा होगा, अर्थ की तीन लेयर होती है। ऊपर होता है क्रस्ट, उसके नीचे होता है मेंटल और अंदर होता है कोर। ठीक है, तो कोर सबसे नीचे होता है और असल में उसको और आप डिटेल में देखें तो ये मैप इस तरह का दिखता है, एक इनर कोर, फिर एक आउटर कोर, फिर lower mantle, transition zone, upper mantle, उसके ऊपर क्रस्ट। तो जो ब्रिजमनाइट है ये असल में एक बहुत भारी मात्रा में मिलने वाला मिनरल है जो अर्थ की कोर और मेंटल के बीच में मिलता है। इस रीजन में आपको बहुत सारा ये मिलेगा। ठीक है, इसका नाम सिलिकेट पेरोक्स्काइट भी है, जो लगभग 70% लोअर मेंटल में इसी से बना हुआ लोअर मेंटल 70%, जिसमें मैग्नीशियम हो गया, आयरन, कैल्शियम, इन सबसे मिला के ये एक स्ट्रक्चर बनाता है। तो रिसर्चर्स को लग रहा है कि ये मिनरल जो है ये स्टडी करने के बाद अंदाज़ा लग रहा है कि अर्थ का जो मेंटल है वो पहले के मुकाबले बहुत जल्दी ठंडा हो जा रहा है, जिससे समस्याएं बाद में बढ़ सकती हैं। तो जो इसका स्ट्रक्चर है ब्रिजमनाइट का, जिसका पेरोव्स्काइट स्ट्रक्चर है, ये A B X three format में होता है, यानी एक ऐसा मेटल जो कैटाइन फॉर्म करे, फिर एक ऐसा मेटल जो स्मॉलर कैटाइन फॉर्म करे और फिर ऑक्सीजन। जो पहले जो माना जाता था कि स्टडी की गई कि भाई पहले अर्थ कैसे फॉर्म हुआ, तो पूरा मगमा था अर्थ के ऊपर, वो फिर धीरे धीरे मगमा ठंडा होता चला गया, तो ऊपर फिर आउटर क्रस्ट बनी, उसके नीचे के नीचे जो है अभी भी अर्थ के मैग्मा भरा हुआ जो बहुत ही गर्म है, लेकिन धीरे धीरे वो ठंडा हो रहा है और ज़्यादा ठंडा हो रहा है जितना उसको होना चाहिए उस मुकाबले। तो वो पता चला इस ब्रिगमनाइट के स्टडी से। ठीक है, ये ये क्या मटेरियल है, इसका स्ट्रक्चर कैसा है, इसका स्ट्रक्चर का नाम क्या है, पेरोक्स्काइट इसका स्ट्रक्चर है, ब्रिजमनाइट उस मिनरल का नाम है, 70% जो लोअर मेंटल है इसी से बना हुआ है। ये हमारे काम की चीज़ें हैं। बाकी अनएसेंशियली आप चाहें तो जो, जो ये स्ट्रक्चर का फॉर्मूला है ये आप याद कर सकते हैं, ए बी एक्स थ्री। बाकी ओवरऑल अभी तो इतना ही रेलेवेंट लग रहा है मुझे इस न्यूज़ में जो हमारे काम का है।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.